देश जहां सेना में जाना अनिवार्य है। नंबर एक, इजराइल, जहां सेना के प्रशिक्षण में न केवल पुरुषों को, बल्कि महिलाओं को भी शामिल करना अनिवार्य है। पुरुष इजरायली रक्षा बलों में तीन साल और महिलाएं दो साल तक सेवा करती हैं। यह नियम इजराइल के सभी नागरिकों पर लागू होता है। कुछ नए पर्यटकों और कुछ धार्मिक समूहों को चिकित्सा आधार पर छूट दी गई है। नंबर दो, ब्राजील। ब्राजील में 18 वर्ष से अधिक आयु के लोगों के लिए सेना में शामिल होना अनिवार्य है और यह 10 से 12 महीने के लिए है। उनमें से लोगों को केवल स्वास्थ्य कारणों से छुट्टी मिल सकती है। यदि आप किसी विश्वविद्यालय में पढ़ रहे हैं तो आप बाद में सेना में शामिल हो सकते हैं। 18 से अधिक के शामिल होने से भर्ती में भी अक्सर बाधा उत्पन्न होती है। ब्राजील में भी सेना में भर्ती होने से पहले शारीरिक परीक्षण कराना अनिवार्य है। नंबर तीन, दक्षिण कोरिया। दक्षिण कोरिया में सेना में शामिल होने के लिए बहुत सख्त नियम है। प्रत्येक सैक्सन पुरुष को सेना में 21 महीने, नौसेना में 23 महीने और वायुसेना में 24 महीने सेवा करनी होती है। कई लोगों को इससे छूट भी दी जाती है। उसके पास कुछ सरकारी सेवाओं में शामिल होने का विकल्प भी है, जिसमें एशियाई ओलंपिक में स्वर्ण पदक विजेता, पुलिस बल में शामिल होने वाला, तटरक्षक बल और अग्निशमन सेवा शामिल है। सेना में पुरुषों के साथ लगभग ग्यारह वर्ष और महिलाओं को सात वर्ष सेवा करनी है। नंबर चार, तुर्की। तुर्की में 20 वर्ष से अधिक आयु के युवाओं के लिए सैन्य सेवा भी अनिवार्य है। कुछ अपवादों को छोड़कर यदि आप पढ़ाई कर रहे हैं तो आप बाद में भी सेवा कर सकते हैं। तुर्की के लोग जो तीन साल से विदेश में रह रहे हैं, वे एक निश्चित शुल्क देकर सेवा से छूट प्राप्त कर सकते हैं। एक महिला के लिए सेना में शामिल होना अनिवार्य नहीं है, लेकिन वह एक सैन्य अधिकारी बन सकती है। नंबर पांच, रूस। रूस में 18 से 27 के लोगों के लिए 12 साल तक सेना में भर्ती होना अनिवार्य है। कुछ मामलों में छूट दी जाती है और कई लोग बचने के बहाने तलाशते हैं। बहुत से लोग जानबूझकर पढ़ाई करना जारी रखते हैं, जो उन्हें सेना में शामिल होने से रोकता है। नंबर छह, ईरान। ईरान में भी अनिवार्य सैन्य सेवा लागू है। यह 18 की उम्र से शुरू हो जाता है। अगर किसी को शारीरिक या मानसिक रूप से कोई बीमारी या अक्षमता है तो उससे छूट मिल जाती है। नंबर सात, थाईलैंड। थाईलैंड में अनिवार्य सैन्य सेवा 1905 से लागू है। सभी थाईलैंड निवासियों पुरुष को सेना में भर्ती होना जरूरी है। पुरुषों 21 साल के उम्र से सेना में भर्ती होना पड़ता है। बर आठ, यूएई, संयुक्त अरब अमीरात में नेशनल सर्विस जरूरी है। सभी अमीराती पुरुष जिनकी उम्र 17 से 18 साल के बीच है, उन्हें संयुक्त अरब अमीरात की फौज में शामिल होना होता है। नंबर नौ, सिंगापुर। सिंगापुर में नेशनल सर्विस अनिवार्य है। हर पुरुष को 18 साल की उम्र होते ही सिंगापुर आर्म्ड फोर्सेस में शामिल होना होता है। इसके अलावा यह सिंगापुर पुलिस फोर्स और सिविल डिफेंस फोर्स में भी भर्ती होता है।